What's up guys, my name is Priyanshu and you are watching Statistics My Passion. और question है सबसे पहला, a worker suffers a 20% cut in wages. He regains his original pay by obtaining a rise of 20%, 22.5%, 25%, 27.5%. Question में ये कह रहे हैं कि एक वर्कर अपने जो उसकी सैलरी है उसमें 20% का उसको कट देखने को मिलता है, यानी 20% उसकी सैलरी कम हो जाती है। तो हमें ये बताना है कि हमें उसकी सैलरी में कितनी की बढ़ोतरी करें कि उसकी सैलरी वापस वहीं की वहीं हो जाए। तो कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि भाई ट्वेंटी परसेंट अगर हम कम करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट की बढ़ोतरी कर देते हैं तो वहीं की वहीं अपना answer हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जब हम किसी चीज़ में कमी करते हैं तो उसकी जो एग्जैक्ट वैल्यू होती है उसका परसेंटेज देखा जाता है। जैसे कि मान लीजिए सौ में हम बीस परसेंट की कमी करेंगे तो हमें अस्सी बचेगा, और अस्सी का बीस परसेंट अगर आप देखें तो अस्सी का बीस परसेंट होता है कितना, आप सोचें ज़रा, अस्सी का परसेंट बीस परसेंट कितना हो गया, सोलह। तो सोलह आप अगर अस्सी में बढ़ाएंगे तो छियानवे ही हुए, नाइन्टी सिक्स आएगा answer. तो हमें नाइन्टी सिक्स नहीं लाना है बल्कि हंड्रेड पर पहुंचाना है। तो यहाँ पे तो मैं एक सिंपल से उदाहरण से आपको समझा रहा हूँ, लेकिन अगर आप बड़े क्वेश्चंस करेंगे तब कैसे करेंगे, तब हमें इस तरीके से आपको करना करके दिखाना पड़ेगा। मान लीजिए आपकी सैलरी है एक्स, अभी सैलरी एक्स मान लेते हैं, और उसमें बोला गया है कि ट्वेंटी परसेंट इसमें इसका कट किया गया था, question में ऐसा बोला गया है। तो एक्स में से हमने माइनस कर दिया ट्वेंटी एक्स अपॉन हंड्रेड। ये ट्वेंटी एक्स अपॉन हंड्रेड क्यों आया है, इसलिए आया है क्योंकि हमारे जो वेज है उसमें से ट्वेंटी परसेंट की कमी आई है। तो ट्वेंटी परसेंटेज की कमी आई है किसमें, सैलरी में से। तो ट्वेंटी परसेंट को हम ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड लिख सकते हैं और एक्स हमारी सैलरी है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे लिखा है twenty x upon hundred equal to eighty x upon hundred. जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा आएगा ये, जब हम इसका एलसीएम लेंगे तो एट्टी एक्स अपॉन हंड्रेड आएगा। अब वो बोल रहे हैं कि बताइए कि in eighty x upon hundred he needs to regain twenty x upon hundred. अगर एट्टी एक्स अपॉन हंड्रेड में अगर इसको प्लस कर दिया जाए, ट्वेंटी एक्स अपॉन हंड्रेड को प्लस कर दिया जाए, तो हमारा दोबारा से अगर आप इनको प्लस करके देखेंगे तो दोबारा से क्या आ जाएगा, हमारा एक्स आ जाएगा, जो कि हमारी रियल सैलरी थी। अब यहाँ लिखा है in one he needs to regain twenty x upon hundred divided by eighty x upon hundred. Divided इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इससे हमें एक्स की वैल्यू मिलने वाली है। एक्स की वैल्यू मिल चुकी है कितनी, एक्स से एक्स कटेगा, मतलब एक्स से एक्स कट जाएगा और उसका रेशो मिल जाएगा one by four. One by four का हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कराएंगे तो जो बचेगा वो बचेगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव परसेंट हमारा एक answer आ चुका है, यानी कि सैलरी में हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट की बढ़ोतरी चाहिए। अगर आप सरल भाषा में जानना चाहते हैं तो सिंपल सा, अगर देखिए मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था, जैसे कि मान लीजिए आपके सैलरी हम मान लेते हैं सौ, और question में बोल रहे हैं कि भाई इसमें बीस परसेंट की कमी हुई है, बीस परसेंट यानी कि सौ का बीस परसेंट बीस होता है, तो कमी हो गई अस्सी। अब वो बोल रहे हैं he regains his original pay by obtaining a rise of. अब मान लीजिए हमें किस इसमें कितने हम जोड़ें कि वो वापस सौ पे आ जाए, यानी कि हमें इसमें बीस जोड़ना पड़ेगा, तो अस्सी में बीस जोड़ रहे हैं तो वापस सौ आने वाला है। तो अस्सी का कितना परसेंट जो होगा वो बीस के बराबर होगा। तो हमें ये हिसाब लगाना है अस्सी का, अस्सी का कितना percent, x percent equal to hundred. अगर आप इसको सॉल्व करके देखेंगे तो चलिए देखते हैं, एक्स अपॉन हंड्रेड लिखेंगे इसको और ये ज़ीरो से ज़ीरो कट हो जाएगा। देन इसको हम नीचे सॉल्व करते हैं, eight upon eight into x upon ten is equal to hundred, x is equal to one thousand upon eight. और जब हम इसका डिवाइड करेंगे तो one and two five, one twenty five percent, यानी कि जब हम हंड्रेड परसेंट में से वन ट्वेंटी फाइव परसेंट को माइनस करेंगे तो माइनस करने पे जो आने वाला है वो आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। यानी कि ये जो answer है हमारा इस तरीके से भी निकाल सकते हैं कि जो हमारा परसेंटेज है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट के बराबर है। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। अगले question में मिलते हैं।